नमस्कार दोस्तों वैसे तो सिक्कों का चलन बहुत पुराना है मान्यता है छैवी या पांचवी शताबदी इसा पूर्फ के आसपास सिक्कों को भुकतान की एक विधी के रूप में बनाया गया था जो की आज तक चले आ रहा है लेकिन क्या आप जानते हैं दुनिया में सब 1933 में सोने से डबल इगल नामक सिक्कों को बनाया गया जिसकी कीमत लगभग 20 अमेरिकी डॉलर थी यह सिक्के कभी चलन में नहीं आए डबल इगल के कुछी सिक्कों का निर्मान किया गया जिसमें से 9 सिक्कों को छोड़कर अधिकांश को नश्ट कर दिया गया इन 9 सिक्कों को यूएस तकसाल के श्रमी को द्वारा चुरा लिया गया था वर्षों बाद इन नौ सिक्कों में से एक को सन 2002 में नीलाम कर दिया गया नीलामी में इस सिक्के की कीमत 20 मिलियन यूएस डॉलर से अधिक लगाई गई जिससे यह नीलामी में बिखने वाला अब तक का सबसे महं के लगभग है ऐसी ही और रोचक जानकारी के लिए हमारे चैनल मिशन नौलिज को सब्सक्राइब करें धन्यवाद